हेलो दोस्तों, आपने यूट्यूब की सबसे शानदार और जानदार वीडियो पे क्लिक कर दिया है। गाइस, आज के वीडियो में हम बात करेंगे Delhi District Court की मैं क्लास लेकर आ गया हूं। आज की क्लास में हम बात करेंगे 1, 8 और 29 अगस्त का जो भी एग्ज़ाम का टारगेट है वो मैं आपका पूरा करना चाहता हूं। आज के वीडियो में हम बात करेंगे जीके के ऐसे सवाल जो 100% आपके एग्ज़ाम में आएंगे आएंगे। वीडियो पूरा देखने पर आपको पता चलेगा कितना बेहतरीन मैंने कॉन्सेप्ट आपको बता दिया, आपको मज़ा आ जाएगा। ठीक है, बिल्कुल ऐसे ही सवाल आपके एग्जाम में आएंगे, 100% आपका सिलेक्शन होगा। बस आप लोगों के अंदर मुझे ये देखना है कि आप लोगों के अंदर पेशेंस कितना है, कौन-कौन बच्चा वीडियो पूरा देखता है। अगर वीडियो आप पूरा देखोगे तो गाइस 100% आप लोग सिलेक्शन के करीब पहुंच जाओगे। तो आज के वीडियो में हम टारगेट रखेंगे, जो भी आपका अगस्त में एग्ज़ाम है, मेरा टारगेट रहेगा हर सब्जेक्ट में आपका 25 में से 25 आप लोग लेकर आओ। ठीक है, उम्मीद करता हूं अगर आपको लगता है मैं वीडियो मेहनत से बनाता हूं तो गाइज एक लाइक तो बनता है, और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा ग्रुप में शेयर कर देना प्लीज़। मैं आपकी पूरी तैयारी कराने जा रहा हूं। आगे बढ़ लेते हैं गाइज, पूरी जानकारी ले लेते हैं। अगर आप किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, पहली बार चैनल पर आए हो, नीचे लाल कलर का बटन दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, बेल आइकन को ऑल कर लेंगे, ताकि सभी नोटिफिकेशन आपको हमारे चैनल EXAMTAaz पर आपको टाइम टू टाइम मिलता रहे। तो गाइज आज की वीडियो बहुत ही बेहतरीन होने वाली है। इस वीडियो में से आपके अगले पेपर में जो भी आपका एग्ज़ाम होगा अगस्त में, आपके यहाँ से कम से कम 6 से 7 सवाल रिपीट करने वाले हैं। ठीक है, वीडियो को पूरा देखकर जाएंगे तभी आपको क्लियर होगा। ओके गाइज, वीडियो की शुरुआत कर लेते हैं। तो गाइज जैसे कि आप लोग जानते हो, आजकल ज़माना है थोड़ा डीप पढ़ाई करने का, आपके डीप में से ही सवाल बनते हैं। पहला सवाल आपके सामने है, उम्मीद करता हूं आप लोग वीडियो को सपोर्ट करते हुए जरूर चलेंगे। निम्नलिखित में से कौन भारत के संविधान का संरक्षक है? चार ऑप्शन है, भारत के राष्ट्रपति, भारत के प्रधानमंत्री, लोकसभा सचिवालय, भारत का सर्वोच्च न्यायालय। आपको बताना है इसका आंसर। तो दोस्तों इस सवाल का करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका भारत का सर्वोच्च न्यायालय। भारत का सर्वोच्च न्यायालय यानी डी ऑप्शन। अभी यह सवाल खत्म नहीं हो जाता, इसके बारे में मैं आपको पूरी जानकारी देने वाला हूं। ठीक है गाइज, अब मैं आपको बता देता हूं डी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। और जो ये आपका अस्तित्व में आया, ये आपका अस्तित्व में आया भारत का सर्वोच्च न्यायालय कब आया था? ये आया था 28 जनवरी 1950 में यह आपका अस्तित्व में आया था, मतलब ये एक एग्जिस्टेंस में आया था। ठीक है, अब मुझे आप लोग कमेंट करके बताना टोटल न्यायाधीश कितने हैं, टोटल न्यायाधीश कितने हैं वर्तमान में। एक तो आपका होता है मुख्य और 33 होते हैं आपके न्यायाधीश, मतलब एक, एक तो मुख्य न्यायाधीश और 33 आपके न्यायाधीश, टोटल होते हैं हमारे वर्तमान में 34। अगर कोई ये पूछने लगे पहले कितने होते थे, एक हमारा मुख्य होता था और 7 हमारे न्यायाधीश होते थे, एक मुख्य न्यायाधीश और 7 न्यायाधीश। ठीक है गाइज, I hope दोस्तों यहाँ तक आपको क्लियर हो गया होगा। और दोस्तों जो सुप्रीम कोर्ट का उल्लेख होता है, सुप्रीम कोर्ट का उल्लेख होता है कौन से आर्टिकल के अंडर? आर्टिकल 124 के अंडर। ये भी आपसे पूछा जा सकता है। ओके गाइज, सारी चीज़ें आपको क्लियर हो गई होंगी। टोटल न्यायाधीश है आपके 34 वर्तमान में, ये आपको याद रखना है। अगर आपको एग्जाम में ऑप्शन मिलेगा 33, 35, 34, 32, मतलब अगर वो बोलेगा टोटल न्यायाधीश कितने हैं हमारे, तो टोटल है 34, ये आपका करेक्ट हो जाएगा। न्यायाधीश की बात कर रहा हूँ मैं सिर्फ, ठीक है। तो इस सवाल का करेक्ट आंसर चला जाएगा डी ऑप्शन के साथ में। तो दोस्तों यहाँ तक इस सवाल को लॉक कर देते हैं, आपको क्लियर हो गया होगा। डेली हमारी ऐसे क्लास चलती है, हमारे चैनल पर प्लेलिस्ट है डीडीसी एग्जाम के लिए, जो भी आपका अगस्त में एग्जाम है इसकी हमारे चैनल पर प्लेलिस्ट भी है। ठीक है गाइस, अब अगला सवाल भी कर लेते हैं। मैं आपको पूरा डीप पढ़ाना चाहता हूं। एक सवाल गाइस आपका ये भी इंपॉर्टेंट बन जाता है, किस तारीख को संविधान सभा के सदस्यों ने संविधान में अपने हस्ताक्षर को अंतिम रूप दिया? आप लोग पढ़ सकते हो आराम से सवाल को। किस तारीख को संविधान सभा के सदस्यों ने संविधान में अपने हस्ताक्षर को अंतिम रूप दिया? पहला ऑप्शन, दूसरा ऑप्शन, तीसरा ऑप्शन, चौथा ऑप्शन। जल्दी से बताएंगे आप लोग कमेंट करके, फिर मैं इसके बाद में आपको पूरा ये क्लियर कर दूंगा। तो गाइज आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा 24 जनवरी 1950, यानी सी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर चला जाएगा। ओके गाइज, संविधान सभा की पहली बैठक कब हुई थी? ये कोई बता सकता है? संविधान सभा की पहली बैठक, संविधान सभा की पहली बैठक ये हुई थी 9 दिसंबर 1946 में, 1946 में। और दू-, दूसरी बैठक हुई थी आपकी कब हुई थी?
ये भी कोई बता सकता है? ये आप कमेंट करके बता देना, दूसरी बैठक कब हुई थी। लेकिन यही पूछा जाता है ज़्यादातर, पहली बैठक कब हुई थी? संविधान सभा की पहली बैठक हुई थी, संविधान सभा की पहली बैठक कब हुई थी? संविधान सभा की 9 दिसंबर 1946 में। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका सी ऑप्शन। तो दोस्तों इस प्रकार आप लोग ये सवाल करके आ सकते हो, ये एग्जाम में जरूर मिलेंगे ऐसे सवाल। आगे बढ़ लेते हैं अगले सवाल पर। एक गाइस ये सवाल भी बड़ा बेहतरीन पूछा जाता है। भारतीय संविधान के तहत उल्लेखित मौलिक अधिकारों को प्रावधान निम्नलिखित में से किस देश से लिया गया है? कौन से मौलिक अधिकार यानी फंडामेंटल राइट कौन से देश से लिए गए हैं, ये आपको बताना है। और मुझे यह भी बताना है फंडामेंटल ड्यूटीज कहाँ से ली गई हैं। चलो मैं एक एक बता देता हूँ आपको। इस सवाल का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों क्या? संयुक्त राज्य अमेरिका, यूएसए से हमारे फंडामेंटल राइट लिए गए हैं, अमेरिका से। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा संयुक्त राज्य अमेरिका, बी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। ठीक है, बी ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। अब फ्रांसीसी के संविधान से क्या लिया गया है? फ्रांस के संविधान से समानता और बंधुत्व आदर्श, समानता और बंधुत्व आदर्श कहाँ से लिए गए हैं? फ्रांस से। अमेरिका से लिया गया है फंडामेंटल राइट। जापान से क्या लिया गया है? विविध द्वारा स्थापित की प्रतिक्रिया, विविध द्वारा, विविध द्वारा स्थापित की प्रक्रिया, विविध द्वारा स्थापित की प्रक्रिया आपकी कहाँ से ली गई है? जापान से। क्या बोला मैंने? विविध द्वारा स्थापित की प्रक्रिया। ओके, दक्षिण अफ्रीका के संविधान से क्या लिया गया है कि संविधान में हम संशोधन कर सकते हैं, ये हम कहाँ से लिया है? अगर कोई संशोधन करना है संविधान में तो ये कहाँ से लिया गया है? दक्षिण अफ्रीका के संविधान से। कैसे भी आपका सवाल बने आप लोग आराम से बता सकते हो। और जो फंडामेंटल, जो हमारे मौलिक कर्तव्य हैं या फंडामेंटल ड्यूटी हैं, ये कहाँ से ली गई हैं? ये ली गई है रूस के संविधान से। ये भी आपको याद रखना है। तो दोस्तों I think आपको ये सवाल बढ़िया से क्लियर हो गया होगा। डी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर चला जाएगा, sorry B option, B B B आपका इस सवाल का राइट आंसर हो जाएगा। तो दोस्तों ये सवाल आपको मैं लॉक कर देता हूँ, आपको बढ़िया से क्लियर हो गया होगा। दोस्तों अगर आप लोग मेरी क्लास लोगे, हमारी प्लेलिस्ट देखोगे, नीचे चैनल, चैनल में जो भी प्लेलिस्ट है, पहले नंबर की प्लेलिस्ट है, 100% आपका सिलेक्शन होगा। एक एक सवाल लो, आप लोग करके लेके आओगे। मैं डेली एक एक क्लास लिया करूँगा, हो सकता हो तो क्लास में बढ़ा भी सकता हूँ। ठीक है गाइस, वीडियो पूरा देखकर जाओ तभी आपको क्लियर होगा एक एक सवाल। ओके, अगला सवाल देख लेते हैं। भाखड़ा नांगल बांध किस नदी पर स्थित है?
ये आपको बताना है। तो गाइज ये आपका सतलुज नदी पर स्थित है। ये ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, ये आपको याद रखना है। और जो ये भाखड़ा नांगल बांध है ये किस नदी पर है? सतलुज पर, यानी ए ऑप्शन। और ये कहाँ पर है भाखड़ा नांगल बांध? कौन से राज्य में है? हिमाचल प्रदेश में। ये भी आपको याद रखना है। ठीक है, चिनाब नदी पर कौन सा बांध है? चिनाब नदी पर, इस पर बांध है बग, इस पर आपका बांध है बगलिहार बांध, बगलिहार बांध। ये किस पर है? ये आपका है चिनाब नदी पर। और ये कौन से राज्य में पड़ता है? जम्मू एंड कश्मीर में। ये भी आपको याद रखना है। रावी नदी पर कौन सा बांध पड़ता है? रणजीत सागर बांध। कौन सा? रणजीत सागर बांध। रणजीत सागर बांध किस पर पड़ता है? ये ये पड़ता है गाइस रावी नदी पर। ये कहाँ पड़ती है? पंजाब में। ये आपको याद रखना है। तो दोस्तों इस सवाल का राइट आंसर हो जाएगा ए ऑप्शन। इस प्रकार आप लोग ये सवाल करके आ सकते थे। मैंने छोटे-छोटे पॉइंट आपको क्लियर कर दिए। दोस्तों थोड़ा लिखने में प्रॉब्लम यहाँ पर हो रही है, उसको आप लोग एडजस्ट कर लोगे। मैं आपको बोल के बता रहा हूँ। दिल्ली सल्तनत का पहला गुलाम राजा कौन था? कुतुबुद्दीन ऐबक, इल्तुतमिश, रजिया सुल्तान या अलाउद्दीन खिलजी? तो दोस्तों इस सवाल का राइट आंसर हो जाएगा आपका क्या? कुतुबुद्दीन ऐबक, ए ऑप्शन। और इसका जो, इसके जो शासन था उसका नाम क्या था? दास वंश, यानी स्लेव डायनेस्टी। क्या था? दास वंश। और इसका जो शासनकाल था कब से कब तक था? 1206 से लेकर 1210 तक, 1210 तक। ये भी आपको याद रखना है। और इसके बाद में कौन आया था? आ, वैसे तो इस सवाल का राइट आंसर हो जाएगा ए ऑप्शन, ठीक है, लेकिन इसके बाद में आया था इल्तुतमिश। इसका शासनकाल कब से कब तक, सॉरी, इसका जो शासनकाल था वो कब से कब तक था? 1211 से लेकर 1236 तक। मैं एक एक पॉइंट आपको क्लियर कर दे रहा हूँ, आगे आप कभी नहीं बोलोगे। 1236 से लेकर रजिया सुल्तान इसके बाद आया, इसका कब से कब तक था? 1236 से 1240 तक इसने राज किया। फिर, फिर इसके बाद आया अलाउद्दीन खिलजी, इसने कब कब से कब तक राज किया? 1296 से लेकर 1216 तक, सॉरी 1316 तक ये इसने राज किया। ठीक है गाइज, अब मुझे बता दो जो खिलजी वंश था, जो खिलजी वंश था खिलजी वंश, खिलजी, इसकी स्थापना किसने की थी? वो की थी जलालुद्दीन खिलजी ने। किसने? जलालुद्दीन खिलजी ने। यह आपको याद रखना है, जलालुद्दीन खिलजी। किसकी स्थापना की थी इसने? खिलजी वंश की। ओके, तो दोस्तों इस सवाल का करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ए ऑप्शन, ए ऑप्शन आपका राइट आंसर हो जाएगा। तो दोस्तों इस प्रकार तरीका होता है, कोई भी सवाल करने का यही तरीका होता है। अगला सवाल भी देख लेते हैं। एक सवाल गाइस आपका कई बार ये भी पूछ लिया जाता है, भारत में हरित क्रांति के जनक किसको कहा जाता है? G Paul, Norman Borlaug, V Neel sorry von Neel या एम एस स्वामीनाथन। तो डी ऑप्शन आपका राइट आंसर हो जाएगा। ये ज़्यादातर एग्जाम में पूछ लिया जाता है, ये हंड्रेड परसेंट आएगा कि हरित क्रांति के जनक कौन है, ग्रीन रिवॉल्यूशन के फादर कौन है। अगला सवाल देख लेते हैं, काफ़ी बेहतरीन सवाल है दोस्तों। अगर आप अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है, लाइक कर दे प्लीज़, और चैनल को सब्सक्राइब कर ले अगर पहली बार आप लोग वीडियो देख रहे हैं। और जो साइड में घंटी होती है इसको ऑल कर लेंगे ताकि सभी नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलते रहे। पूरी क्लास कराऊंगा और आप लोगों को सिलेक्शन दिलाकर ही मैं एक तरह से मेरा टारगेट है आपको सिलेक्शन दिलाना। निम्नलिखित में से कौन सा पानी में घुलनशील विटामिन है? पानी में कौन कौन से घुलते हैं, मैं पहले आपको बता दूं। एक आपने सुना होगा डब्ल्यू बी सी, एक डब्ल्यू बी सी आपकी ब्लड सेल होती है, वाइट ब्लड सेल। और आपके कौन कौन से विटामिन होते हैं? एक होता है आपका कीड़ा, कीड़ा जो ये कीड़ा वाला होता है ये तो आपके होते हैं वसा में घुलनशील, यानी फैट में घुलनशील। जो कीड़ा होता है ये वसा में घुलनशील होता है। और जो डब्ल्यू बी सी होता है, डब्ल्यू का मतलब होता है वाटर, पानी, और ये बच्चे कौन से? पानी में घुलनशील। ये आपको याद रखना है ऐसे। Vitamin K, vitamin E, vitamin D, vitamin A, ये आपके वसा में है और ये आपके पानी में है। इतना आपको पता चल गया। ओके गाइस, इसने पूछा कौन सा विटामिन वसा में घुलनशील है, इसने नाम पूछ लिया विटामिन का एक तरह से। तो दोस्तों इस सवाल का राइट आंसर हो जाएगा एस्कॉर्बिक एसिड। एस्कॉर्बिक एसिड किस विटामिन का नाम है? विटामिन सी का नाम है। तो दोस्तों यही आपका पानी में घुलनशील है, सी ऑप्शन आपका राइट आंसर हो जाएगा। ओके गाइज, ऐसे आप लोग इस सवाल को कर सकते थे, ये ट्रिक भी आप लोग याद रखना। तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में, इतना ही मेरे को बताना था। वीडियो पसंद आए लाइक करके जरूर जाना, और हमारी प्लेलिस्ट पे सारी वीडियो है, आप लोग एक एक करके सारी वीडियो देख लो। जो भी मैंने नया एग्जाम टारगेट, अगस्त एग्जाम के टारगेट के लिए एक प्लेलिस्ट बनाई है। तो दोस्तों पहली बार चैनल पर आए थे, सब्सक्राइब करके जाना और वीडियो को लाइक कर देना, अपने दोस्तों में शेयर कर देना।
तो मिलते हैं अगली वीडियो में। मेरा टारगेट रहेगा 25 में से 25 और जल्द ही वीडियो, अगली वीडियो भी आपकी आएगी, अगली वीडियो भी आपकी आएगी। सभी सब्जेक्ट पर मैं आपकी वीडियो बनाने वाला हूँ। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। भगवान करे आपके सपने सच हो और कमेंट करके बताना वीडियो कैसी लगी, अगर आप लोग आगे भी वीडियो चाहते हो तो। वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much.